Everyone, this video presented by shahpublication registrars. AMU ने Ph.D का NOTICE इशू कर दिया है और वैकेंसीज भी departmental oblique discipline wise issue कर दी हैं और क्या पैटर्न रहता है Ph.D का, इस वीडियो हम पूरी इन्फॉर्मेशन देखेंगे। फॉर्म भरने की जो डेट है वो 13 अप्रैल से 7 मई है विदाउट late fee, और विद late fee यानी 300 की एज ए पेनल्टी हो जाएगी, वो 8 मई से 14 मई तक है। The Ph.D admission will be offered in various disciplines oblique specialization on the vacancies as notified by the university and given. अब एनेक्सर हम 1 देख लेते हैं, जो इन्होंने वैकेंसी डिपार्टमेंटल वाइज और specialisation वाइज इन्होंने शो जो करी है, जो निकाली है, कितनी वैकेंसीज हैं। ये आपका एनेक्सर 1 है जहाँ वैकेंसी की बात हो रही है। Vacancies for Admission to Ph.D programme session 2021-22, क्योंकि AMU का सेशन जो है लेट चल रहा है Ph.D वाला सिर्फ। एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स एंड मैनेजमेंट में थ्री प्ल-, थ्री प्लस ज़ीरो यानी Ph.D की, हैंडीकैप की कोई नहीं है इसमें, और जनरल जो है वो 3 है। हैंडीकैप का जो रिजर्वेशन है टोटल सीट का 5% रहता है और अदर Ph.D में और किसी कैटेगरीज का रिजर्वेशन नहीं रहता है। पोस्ट हार्वेस्ट इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी चार चार जीरो, एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी थ्री एक, थ्री एक यानी Ph.D हैंडीकैप की 1 और जनरल की 3, plant protection 1 1, home science 2 0। ये थी आपका एग्रीकल्चर साइंसेज का। फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में ये डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट और specialisation. फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में फाइन आर्ट तो Ph.D इन फाइन आर्ट्स में 5 1, इंग्लिश में Ph.D in English, Ph.D in English language teaching ELT 6 1, modern Indian languages Ph.D in Malayalam 1 1, Ph.D in Punjabi 1 0, Ph.D in Bengali 1 0, Ph.D in Tamil 2 0, Ph.D in Telugu 2 0, Ph.D in Marathi 2 0। और पर्शियन में बात करें हम Ph.D इन पर्शियन 12 1, Ph.D in Arabic, Arabic department में बात करें तो Ph.D इन अरबिक 12 2, उर्दू Ph.D इन उर्दू 6 0, linguistics Ph.D in linguistics 5 0, Hindi Ph.D in Hindi, Ph.D in Hindi translation, ये दो specialisation है, Ph.D इन हिंदी और Ph.D इन हिंदी ट्रांसलेशन 11 0 2 0, philosophy Ph.D in philosophy 5 0, Sanskrit 6 0। Department of commerce की बात करें तो Ph.D in commerce 16 3 16 3। Faculty of engineering and technology, इसमें काफ़ी बम्पर वैकेंसीज रहती हैं और इसमें कंपटीशन भी बहुत ना के बराबर है, क्योंकि इतने वैकेंसी इतनी ज़्यादा होती है, इतने तो पार्टिसिपेट करने वाले भी नहीं होते। इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी की बात हो रही है।
Applied physics, PhD in applied physics fourteen one, computer engineering twenty six two, PhD in civil engineering इसमें दस बीस बंदे पार्टिसिपेट करते हैं, वरना आते ही नहीं है। एक सौ इक्कीस आठ, PhD in applied physics, applied chemistry eleven one, mechanical engineering twenty six one hundred twenty six eight, chemical engineering इक्कीस एक, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पच्चीस तीन, electronics fifty six four, applied mathematics सत्रह एक, petroleum processing and petrochemical sixteen one, PhD in nano technology one zero, PhD in science biomedical and human factor engineering three zero, PhD in architecture fourteen one. ये इस साल से स्टार्ट हुआ हुआ है PhD in biomedical and human factor engineering. और फैकल्टी है हमारा फैकल्टी ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज़, तो West Asian studies and North African studies, PhD in West Asian studies and North African studies eight one, strategic and security securities, PhD in strategic security and peace securities four one. एक चीज़ और है, आप जो है फैकल्टी वाइज एक से ज़्यादा फैकल्टीज़ में AMU में अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन एक फैकल्टी के अंदर दो डिपार्टमेंट दो डिसिप्लिन से ज़्यादा आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो उसमें आप दो डिपार्टमेंट एक सेम फैकल्टी के अंदर दो डिपार्टमेंट और दो डिसिप्लिन से ज़्यादा नहीं कर सकते कर सकते हैं, सिर्फ आप दो करेंगे। और फैकल्टी में आप दो से ज़्यादा कर, कर सकते हैं और एक सेम फैकल्टी के अंदर दो। डिपार्टमेंट लॉ में तेरह दो। फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंसेस में देख लेते हैं, वाइल्ड लाइफ साइंसेस में eighteen one, wild life sciences PhD in museology one zero, biochemistry nine one, botany बाईस तीन, zoology fifty one four, biochem biotechnology two one. Faculty of management studies and research, इसमें आपका है PhD in business administration nine two, faculty of medicine, faculty PhD in medicine faculty में भी काफ़ी कम पार्टिसिपेट रहते हैं, करते हैं, इसमें वैकेंसी काफ़ी रहती हैं। पीएचडी इन बायोकेमिस्ट्री पंद्रह एक, फिजियोलॉजी पंद्रह एक, tuberculosis fourteen one, plastic surgery fourteen one. Plastic surgery में इस साल से पहली बार हुआ है, वरना उससे पहले वैकेंसी नहीं आती थी। प्लास्टिक सर्जरी में पहली बार आई है फोर्टीन वन, क्योंकि इस साल से ये स्टार्ट हो रहा है पीएचडी प्लास्टिक सर्जरी में। Okay, PhD in forensic medicine and toxicology five zero, clinical psychology three zero, pharmacology twenty बीस इक्कीस बीस एक, पेडियोट्रिक्स पंद्रह एक, endocrinology two zero, PhD in microbiology one zero, neuroscience one zero, anatomy पच्चीस एक। Faculty of science PhD in physics forty one four, PhD in geology दस दो, कंप्यूटर साइंस पाँच एक, पीएचडी इन मैथमेटिक्स पंद्रह तीन, PhD in chemistry thirty two two, PhD in geography fourteen one, PhD in statistics six one, operation and research four zero, PhD in remote sensing and GIS application five zero. ये faculty of social sciences PhD in psychology three zero, PhD in history तीस चार, पीएचडी इन इस्लामिक स्टडीज़ दस एक, पीएचडी इन पॉलिटिकल साइंस पाँच एक, PhD in public administration three zero, PhD in human rights two one two zero sorry, PhD in education पंद्रह दो। देखिए पॉलिटिकल साइंस में ती, तीन specialisation है, PhD in political science, PhD in public administration और PhD in human rights. Economics PhD in economics बारह दो, PhD in physical education नौ एक, PhD in library and information science दो एक, पीएचडी इन सोशोलॉजी एक एक, पीएचडी इन सोशल वर्क पाँच एक, PhD in women studies three one, PhD in mass communication five zero sorry four zero. Faculty of theology PhD in Sunni theology सात एक, पीएचडी इन शिया थियोलॉजी आठ एक। पीएचडी जो प्रोग्राम है वो मिनिमम थ्री इयर्स बाद आप सबमिट कर सकते हैं, थ्री इयर्स प्रोग्राम है, लेकिन जो मैक्सिमम फाइव इयर्स का रहता है, एक साल जो है एक्स्ट्रा वो आपको एज ए स्पेशल परमिशन आपको मिल जाता, तो छः साल तक आप पीएचडी कर सकते हैं। वुमेन कैंडिडेट के लिए एक साल एक्स्ट्रा मिलता है, यानी उन्हें seven, five plus plus one, और मेल कैंडिडेट के लिए फाइव प्लस वन यानी छः साल तक उन्हें परमिशन रहती है, और फीमेल के लिए जो है five plus one plus one यानी सेवन ईयर्स तक वो पीएचडी कर सकती हैं। और सबमिट का जो मिनिमम ड्यूरेशन टाइम है जो कम से कम आपको वो तीन साल बाद आप सबमिट कर सकते हैं, यानी तीन साल, तीन साल का ये कोर्स है। मैक्सिमम जो लिमिट है वो सिक्स और सेवन एज ए स्पेशल केस, क्योंकि वो सबको परमिशन मिल जाती है। वैसे फाइव ईयर्स कोर्स रहता मैक्सिमम, लेकिन ऐसे एक वन जो है स्पेशल केस सबको मिलता है, वो फीमेल के लिए दो साल मिलते हैं। इसकी एलिजिबिलिटी और इसका प्रोसेस का अगर हम बात करें तो एमए में यानी पीजी कोर्सेज में आपको 55% मार्क्स चाहिए, ग्रेजुएशन में आपके 50 मार्क्स हों। सिलेक्शन प्रोसेस जो रहेगा इसका आपका रिटन टेस्ट रहेगा, दो हंड्रेड मार्क्स का ये रहता है। रिटन टेस्ट आपका 80 मार्क्स का रहेगा, एम सी क्यूज़ बेस्ड रहता है। इसमें दो सेक्शन होती हैं, एक section A and section B, और बी जो है ये बी वाला प्रेजेंटेशन कम इंटरव्यू आपका ये 20 मार्क्स का है।
सेक्शन ए जो है रिसर्च एप्टीट्यूड मेथोडोलॉजी का पेपर होगा। फोर चालीस आपसे एम सी क्यूज़ पूछे जाएंगे, जिसमें आपको टाइम जो दिया जाता है वो फोर्टी फाइव मिनट्स दिए जाते हैं। इसी तरह से सेक्शन बी जो है वो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहेगा, उसमें भी आपके फोर्टी क्वेश्चन रहते हैं, एम सी क्यूज़ बेस्ड ही रहेंगे। इसमें भी फोर्टी फाइव मिनट्स मिलते हैं, यानी टोटल जो है सेक्शन रिटन टेस्ट के लिए आपको नाइन्टी मिनट्स मिलते हैं। इसमें एक कंडीशन ये है, it is essential that the candidates obtains a minimum of fifty percent marks in the written test to be eligible for presentation cum interview oblique admission. यानी आपको रिटन टेस्ट में से आपको फिफ्टी परसेंट लाना है, एटी में से फिफ्टी परसेंट यानी फोर्टी मार्क्स लाने हैं, तभी आप प्रेजेंटेशन कम इंटरव्यू के लिए एलिजिबल रहेंगे, वरना आप एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। टेस्ट सेंटर कहाँ होगा? तो टेस्ट सेंटर खैर अलीगढ़ में ही होगा। अलीगढ़ खुद कंडक्ट करवाता है एएमयू, अलीगढ़ में कंडक्ट करवाता है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन की हम बात करें, कैंडिडेट जो है एक से ज़्यादा more than one faculty of the university can apply for the same, एक से ज़्यादा फैकल्टी में वो अप्लाई कर सकता है। Such a candidate who will have to fill separate application form for each faculty, her faculty के लिए वो सेपरेट Application form भरेगा। और शी और he can apply only in a maximum two discipline within the same faculty. वो डिसिप्लिन्स जो है ये, ये सेम फैकल्टी के अंदर दो से ज़्यादा में अप्लाई नहीं करेगा, यानी एक से ज़्यादा फैकल्टी में तो आप अप्लाई कर सकते हो और दो सेम फैकल्टी के अंदर दो से ज़्यादा डिसिप्लिन में आप अप्लाई नहीं करोगे। जो कैंडिडेट नेट, जे आर एफ और गेट क्वालिफाइड हैं तो उन्हें फिफ्टी परसेंट मार्क्स दे दिए जाते हैं, यानी वो प्रेजेंटेशन कम इंटरव्यू के लिए डायरेक्ट एलिजिबल हो जाते हैं। एक चीज़ ये है, अगर वो अपेयर होना चाहते हैं रिटन टेस्ट में, उनके जो मैक्स जो मार्क्स जो मैक्सिमम रहेंगे रिटन टेस्ट में या नेट और जे आर एफ के बेस पर जो उन्हें फिफ्टी परसेंट मिला है तो उनके बेस्ट काउंट होंगे। सपोज रिटन टेस्ट में से आउट ऑफ एटी में से अगर साठ मार्क्स ले जाते हैं तो उनके वो साठ मार्क्स इंक्लूड होंगे, ना कि ये फोर्टी मार्क्स होंगे इंक्लूड होंगे। ओके, अगर उनका पेपर ख़राब हो जाता है बिल्कुल, तो अगर वो ट्वेंटी मार्क्स या दस मार्क्स का कर पाते हैं अस्सी में से, तो उनके बेस्ट काउंट होंगे, तभी उनके फोर्टी यानी फिफ्टी परसेंट का वो फोर्टी परसेंट वो होंगे, तो उसमें बेस्ट काउंट होंगे। तो ये उनका डिसीजन रहेगा नेट और जे आर एफ और गेट क्वालिफाइड बंदों का कि अब वो क्या प्रीफर करें। तो उन्होंने बेस्ट से बेस्ट बेहतर तो यही रहेगा वो अगर वो रिटन टेस्ट दें तो। किस तरह से Ph.D का फॉर्म भरा जाता है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Thank you for watching this video.